हाय एवरीवन, मैं हूं अनुराधा। आज मैं मूंग दाल के पनीर स्टफ डोसा बनाएंगे। इसे आप सुबह के नाश्ते में या जब भी आपका हल्का फुल्का खाने का मन हो तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। फ्रेंड्स, मूंग दाल डोसा हेल्दी होने के साथ साथ इसमें प्रोटीन भी पाया जाता है, जो हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो चलिए आप भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिए।
मूंग दाल डोसा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी साबुत दाल ली है, हाफ कटोरी चना दाल, एक कटोरी राइस। इन सबको एक बड़े बाउल में डालकर 4 से 5 घंटे के लिए पानी मिलाकर भीगने के लिए रख देंगे।
अगर आपको ब्रेकफास्ट में जल्दी डोसा बनाना है तो इसमें गर्म पानी मिला दें और इसको 1 से 2 घंटे के लिए छोड़ दें, जिससे ये दाल जल्दी भीग जाएगी और डोसा बहुत जल्दी तैयार हो जाएगा। दाल को अच्छे से धुल के ले लेंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे। अब मैं इस दाल को थोड़ा थोड़ा करके जार में ट्रांसफ़र कर लूँगी और इसका महीन पेस्ट बना लेंगे। चना दाल से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है डोसे में और राइस से क्रिस्पी बनता है। इस दाल में आधा कटोरी पानी पहले से था और आधा कटोरी पानी डालकर इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। पेस्ट को ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला, नॉर्मल रखना है। इसी के साथ 2 हरी मिर्च डाल देंगे
हाफ इंच अदरक का टुकड़ा, 6-7 कलियां लहसुन की। लहसुन से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और इसका ढक्कन बंद कर देंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे। दाल हमारी पीस चुकी है। अब इसको बाउल में निकाल लेंगे। और इसी ढक्कन में 3-4 चम्मच पानी डालकर अच्छे से हिलाकर बाउल में डाल देंगे। इसी के साथ हाफ चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, 1 चम्मच नमक। नमक अपने टेस्ट के अनुसार ले सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो खाने में। और इसको अच्छे से मिला देंगे। पेस्ट थोड़ा गाढ़ा दिख रहा है। अब इसमें आधा ग्लास पानी और मिला देंगे। ये देखिए, इस तरीके पेस्ट को रखना है। नेक्स्ट, अब मैं यहाँ पर डोसे के लिए स्टफिंग तैयार करूँगी। इसके लिए हाफ चम्मच तेल कढ़ाई में डाल दिया है और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। इसी में मस्टर्ड सीड डाल देंगे। इसी के साथ 3-4 कड़ी पत्ता, 2 कटी हुई हरी मिर्च, 1 मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज, 1 कटी हुई कैप्सिकम, हाफ गाजर बारीक कटी हुई, 1 मीडियम साइज का कटा हुआ टमाटर। इन सबको हाई फ्लेम पर 1 मिनट के लिए पका लेंगे। सब्जियों को ज़्यादा पकाना नहीं है, कच्चा ही रखना है, जिससे डोसे में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा।
सब्जियां अच्छे से पक चुकी हैं। अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। इसको भी 1 सेकंड के लिए चला लेंगे। इसी में गरम मसाला हाफ चम्मच और हाफ चम्मच red chilli powder and half चम्मच चाट मसाला, इन सबको सब्जियों में मिक्स कर देंगे। साथ ही साथ हरा धनिया मिला के गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसी में 100 ग्राम पनीर मिला देंगे और इसको सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको बाउल में निकाल लेंगे और ठंडा होने के बाद आधा चम्मच नमक मिला के इसको स्टफिंग के लिए तैयार कर लेंगे। अब मैं यहाँ पर चम्मच की सहायता से थोड़ा थोड़ा तेल लगाकर तवे को अच्छे से चिकना कर देंगे और इसमें 2 चम्मच बैटर डाल के डोसा तैयार करेंगे। बैटर को चमचे की सहायता से अच्छे से फैला देंगे। गैस का फ्लेम हाई लो रखेंगे और इसमें स्टफिंग डाल देंगे। इसी के साथ साइड साइड में तेल डाल देंगे और इसको रेड होने तक सेंक लेंगे। ये देखिए, ये रेड दिख रहा है, ये बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इसको प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरीके दूसरे डोसे को बना लेंगे। बैटर को डाल देंगे, इसको भी फैला देंगे, स्टफिंग डाल देंगे, साइड साइड में तेल भी डाल देंगे।
और चम्मच से इसको उठा के बंद कर देंगे। डोसा बनके तैयार है, इसको प्लेट में निकाल लेंगे।
और इसको मूंगफली की चटनी या हरा धनिया की चटनी के साथ सर्व करें और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। यकीन मानिए फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर ये हमारी रेसिपी पसंद आए तो please like, subscribe and share कीजिए। Thank you.